ग्वालियर से बड़ी खबर सामने आ रही है जोहां शहर में डेंगू का प्रकोप लगातार बढ़ता हुआ नसरा रहा है इस बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं सीजन के सबसे ज्यादा 33 नए डेंगू मरीच वहां मिले हैं ग्वालियर में लगातार डेंगू का प्रकोप देखने को मिल रहा है इस सीजन में सबसे ज्यादा यानि के 33 नए डेंगू के मरीच मिले हैं साथी आपको बता दे कि मरीजों में एक साल का बच्चा भी शामिल है लगतार डेंगू के मरीजों की संख्या में इसाफा देखने को मिल रहा है और शोहर में डेंगू का प्रकोव भी बढ़ता हुआ नसरा रहा है मैं बात करें तो सीजन के सबसे जादा 33 नए डेंगू के मरीज भॉालियर में मिले हैं यह बड़ी खबर इस वक के सामने आ रही है मरीजों वे एक साल का बच्चा भी शामिल है और लगतार जुस तरीके से यह मरीजों की संख्या बढ़ गई है कही न कहीं यह प्रकोव भी बढ़ता जा रहा है दस दिन में डेंगू के मरीजों के संक्या 112 पहुच गई है तोहल में डेंगू के मरीजों के संक्या कुल मिलाकर 335 हो गई है यह बड़ी खबर इस वक की ग्वालियर से सामने आ रही है जहा लगाता आप डेंगू का प्रकोब देखने को मिल रहा है निगम और स्वास